नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनिंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसे-जैसे वक्त गुजर रहा है, यानी कि वक्त आगे बढ़ रहा है और सभी दलों को 2024 के चुनाव सामने दिखाई दे रहे हैं। वैसे-वैसे सभी दलों में कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ चल रही हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार के चुनाव में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने विपक्ष कौन सा चेहरा उतारेगा, किस चेहरे पे चुनाव लड़ेगा, सबसे बड़ी बात यह है। और इस पे सभी पार्टियों में कवायद भी हो रही है। विपक्षी दलों में कवायद क्या कहें, रस्साकसी जारी है। हाल ये है कि आपस में ही ये दल उलझे हुए हैं। किसी की अपनी पार्टी में फूट है तो कोई दूसरी पार्टी को पसंद नहीं करता, और कई ऐसे भी हैं जिनमें आपस में कोई तालमेल ही नहीं है, वो करना नहीं चाहते हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आपस में ये जो उलझे हुए हैं विपक्षी दल, सही मायने में 2024 में पीएम के सामने किसे पेश करेंगे, उनके सामने ये बहुत बड़ी चुनौती है। अब चूंकि इस समय पूरे देश में PM Modi की लहर दिखाई दे रही है, हालांकि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की, लेकिन उसके बाद उनके कुछ बयान इस तरीके के आए कि लोगों को लगने लगा कि दम नहीं है कांग्रेस में। अब कई सारे प्रॉब्लम्स है विपक्षी दलों की। सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस की मैं बात कर रही हूँ, ये दो मोर्चों पर उलझी हुई है। एक तो कांग्रेस में अपने अंदर ही काफ़ी सारी लड़ाइयाँ हैं, आंतरिक कलह से जूझ रही है पार्टी, और वहीं राजस्थान में सचिन पायलट ने बड़ी बगावत कर रखी है। सीएम की कुर्सी के लिए अशोक गहलोत और सचिन पायलट पिछले कई सालों से आमने सामने हैं। ये भी कहा जा रहा था कुछ दिन पहले तक कि वो अपनी पार्टी नहीं बनाने वाले हैं, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ किया नहीं है उन्होंने। शायद वो भी आला कमान से कोई आ, संदेश, संकेत का इंतज़ार कर रहे हैं। इसके अलावा कांग्रेस विपक्षी दलों के गठबंधन में कम से कम तीन पार्टियों पे बिल्कुल भरोसा नहीं कर पा रही है। इसमें दिल्ली की सत्ताधारी ऑब्वियसली आम आदमी पार्टी, तेलंगाना की सत्ताधारी बीआरएस और पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी टीएमसी। अतीत में अगर देखें हम तो ये तीनों पार्टियां कांग्रेस के बिना विपक्षी गठबंधन की वकालत कर चुकी हैं। हालांकि कर्नाटक जीत के बाद और दिल्ली अध्यादेश विवाद के बाद टीएमसी और आप कांग्रेस के सामने उनके साथ मिलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी कांग्रेस ने कुछ अपना माइंडसेट ऐसा बनाया नहीं है, केजरीवाल को कुछ ऐसा संकेत नहीं दिया है, इधर ममता दीदी को भी उनकी तरफ से कोई सिग्नल नहीं गया है, लेकिन कांग्रेस साफ कर चुकी है कि उसे अपने आप पे भरोसा है। टीएमसी एक तरफ कांग्रेस के समर्थन की बात करती है और फिर कांग्रेस के ही विधायक को तोड़ लेती है। ऐसे में जाहिर सी बात है कि कांग्रेस टीएमसी पे कैसे भरोसा करेगा। और इसके अलावा जो दूसरे दल हैं उन पर अगर हम नज़र डालें तो शरद पवार की पार्टी एनसीपी में भी बवाल चल रहा है। शरद पवार के भतीजे अजीत पवार पहले से ही बगावत कर चुके हैं और अब रह रह करके ये खबरें आ रही हैं, ये सीन बन रहे हैं कि वो बीजेपी के साथ जा सकते हैं। हाल ही में शरद पवार ने अपनी बेटी का कद बढ़ाया है, लेकिन साथ में अजीत के पर काट दिए हैं उन्होंने। इससे आ, उनके भतीजे अंदर ही अंदर काफ़ी कुड़ रहे हैं और इसका अब नतीजा क्या निकलेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। इसके बाद अगर शिवसेना उद्धव ठाकरे की पार्टी की बात करें तो इसके साथ कौन सा नेता है ये भी अभी क्लियर नहीं है। कब टूटकर एकनाथ शिंदे के साथ चला जाए कोई सा इनका नेता, ये भी कुछ पता नहीं है। यूपी में समाजवादी पार्टी कभी कांग्रेस के साथ आती दिखती है तो कभी अखिलेश यादव Mamta Banejee के रास्ते पे चलने की कोशिश करते हैं। बिहार में बिहार में तो आप देख ही रहे हैं, नीतीश कुमार खुद भले ही ना बोले, लेकिन उनकी पार्टी के नेता और आरजेडी उन्हें एज ए पीएम प्रोजेक्ट करके चल रहे हैं। यानी कि अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को भी ये लग रहा है कि शायद वो अगले प्रधानमंत्री वही होंगे, लेकिन उनके साथ कोई खड़े होने के लिए तैयार नहीं है। वो बार बार सबको बुला रहे हैं, उन्होंने केजरीवाल पे भी हाथ रखा है और ममता को भी बुला रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि उनके साथ कोई खड़ा हुआ कि आने वाले दिनों में उनकी एक रैली भी है, उस दिन सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि उनके साथ कौन है। वैसे इस समय अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार अपने आप को काफ़ी बूस्टर डोज लेकर के बैठे हुए समझ रहे हैं और आरजेडी उन्हें पीएम पद के उम्मीदवार में के रूप में देख रही है, जो शायद ही कांग्रेस को मंजूर होगा। कर्नाटक की जेडीएस और विधानसभा चुनाव में हार के बाद से बीजेपी के साथ दिखाई दे रही है। अब बहुत सारी बातें हैं जो जल्द ही क्लियर हो जाएंगी, ख़ासतौर पे नीतीश कुमार का जो खेल है विपक्ष विपक्षी नेताओं को साथ लेने का, उसका नतीजा इसी महीने में आपको देखने को मिल जाएगा अगर ये तारीख उनकी आगे नहीं टलती है।
ये तो हुई थी इन लोगों की बात। अब विपक्षी दलों में कुछ पार्टियां ऐसी भी हैं जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे से बीजेपी के साथ हैं। कुछ पार्टियां ये क्लियर कर चुकी हैं कि हाँ, वो सपोर्ट कर रहे हैं बीजेपी को, लेकिन कुछ विपक्षी दलों के गठबंधन में या तो तीसरे मोर्चे में आ, का सवाल है, इसलिए वो शामिल नहीं हो रहे हैं। इस मामले पे कुछ दल चुप्पी भी साधे हुए हैं। यूपी में बसपा और सपा, ओडिशा की बीजेपी, ओडिशा की बीजेडी, ओडिशा की बीजेडी, तेलंगाना की एआईईएमआईएस और आंध्र प्रदेश की टीडीपी और वाईएसआर कांग्रेस, ये वो पार्टियां हैं जो विपक्ष के दलों में शायद ही गठबंधन में शामिल हो सकें। ये अपनी ढपली हमेशा अलग से बचाती रहती हैं, हमेशा ओवैसी अपनी बात करते रहते हैं और आंध्र प्रदेश की टीडीपी, इनके भी अलग आलाप आप बजते हुए देखते रहते हैं। और वहीं ओडिशा की बीजेडी, ये पार्टियां कुछ ऐसी पार्टियां हैं जो विपक्षी दल के गठबंधन में शायद ही शामिल हो। तो दोस्तों, कुछ और दिन जाने दीजिए तो ये पता चल जाएगा कि कौन विपक्षी चेहरा होगा और किसको विपक्ष ये चाहता है कि वो प्रधानमंत्री की जगह को रिप्लेस करे। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, आप भी इस बात पे कहीं नोट कर लीजिए इसको कि फ़िलहाल अगर सब कुछ ठीक-ठाक रहा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रिप्लेस करने के लिए अभी कोई भी दल अपने आप को तैयार नहीं कर पा रहा। सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि विपक्ष एक प्लेटफॉर्म पे आने वाला नहीं है, इसलिए मोदी का रिप्लेसमेंट होगा नहीं। बाकी आप समझ सकते हैं कि कौन सी पार्टी में कितना दल है, कितना दम है, क्योंकि अगर विपक्ष एकजुट होता है तब थोड़ी बहुत संभावना बनती है कि वो बीजेपी को कहीं कहीं डेंट दे सकें। लेकिन इस समय जो स्थितियां हैं, जो सीटों की सिचुएशन है, जो बाकी और तालमेल की बात है, उसमें कहीं दूर दूर तक ये नहीं दिखाई दे रहा कि PM Modi का रिप्लेसमेंट किसी के पास है। अगर है तो वो विपक्षी एकता पे डिपेंड करता है, जो कि खुद ही काफ़ी ओहापोह में पड़े हुए हैं। उन्हें नहीं समझ में आ रहा कि उनके साथ कौन कल होगा, कौन नहीं होगा, कौन आज जो उनके साथ है वो भी कल होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए। आपने ये मेरा वीडियो देखा है, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। एक और बात, जो दर्शक पहली बार मुझे देख रहे हैं, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, वो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लें ताकि जो भी लेटेस्ट कंटेंट हो वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ़िलहाल आप अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।